हाय फ्रेंड्स, अगर आपने एक बार ये प्रसाद बना लिया तो चाहे vaibhav laxmi माता हो, सत्यनारायण भगवान हो, सब आपसे बहुत ही जल्दी प्रसन्न होने वाले हैं। ये प्रसाद भगवान विष्णु को और उनकी पत्नी माँ लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय है। चाहे आप उन्हें राम सीता के रूप में पूज रहे हों, स्वयं नारायण और लक्ष्मी के रूप में पूज रहे हों, हर रूप में उन्हें ये प्रसाद बहुत ही पसंद है। तो ये हम जानेंगे कि क्यों उन्हें पसंद है। पहले हम रेसिपी देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने दो चम्मच घी ले रखा है। आप घी ही लीजिए। अगर आप रिफाइन में बनाते हैं या आप किसी वेजिटेबल ऑयल में बनाते हैं तो बना सकते हैं, बट थोड़ा सा घी ऐड करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ उसके बाद गेहूं का आटा ले रखा है एक कटोरी के करीब, और मैं चम्मच ले रखी हूँ क्योंकि बहुत आप वही बर्तन लें जिससे आप बहुत इजीली और बहुत आराम से उसे चला सकें। तो आप स्पैचुला कोई भी लें, स्पून लें, बहुत जल्दी जल्दी इसे चलाना है ताकि ये जले भी नहीं और इसमें लम्स भी ना रहे। तो देखिए बीच में जैसे मैं लम्स को ऐसे जो भी है चम्मच से ही उसे मसल के और अच्छे से भून रही हूँ। इसी तरीके से आपको अच्छे से भूनना है। जब विष्णु भगवान की सत्यनारायण की कथा एक गरीब स्त्री को रखनी थी, उसके पास कुछ भी नहीं था, तो उसने ये प्रसाद बनाया था और वो बड़े ही प्यार से भगवान को अर्पण किया, तो ईश्वर को ये बहुत पसंद आई। अब ये देखिए आटा बहुत अच्छे से भून गया है, तो हम थोड़े से मेवे और छोटी इलायची हमने इसमें डाल लिया है। आप कुछ भी डाल सकते हैं, मैंने बादाम डाला है, आप काजू डाल सकते हैं, मखाना डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे आप वो डाल सकते हैं। तो इसे भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे ताकि ये भी अच्छे से भुन जाए। अब देखिए बिल्कुल अच्छे से भुन गया, आप देख सकते हैं। तो जब उस स्त्री ने बहुत अच्छे से भोग लगाया तो भगवान को ये प्रसाद बहुत अच्छा लगा। और चूँकि माता लक्ष्मी भगवान की प्रिय हैं तो उनको भी अपने पति की प्रिय चीज़ उन्हें बहुत अच्छी लगी। अभी मैंने इसमें चम चीनी ऐड कर लिया है। एक कटोरी आटा है तो आधे कटोरी से थोड़ा कम चीनी ऐड कर लीजिए। और चीनी ऐड करने के बाद इमीडिएट आपको गैस बंद कर देना है, क्योंकि ये फिर नहीं तो अच्छा नहीं बनेगा। और आप यहाँ देख सकते हैं इसको मैंने कटोरी में निकाल लिया है। इसके बाद आप इसमें थोड़े से केले आप ऐड कर सकते हैं, छोटे-छोटे टुकड़े काटें, सजाएं, जैसे भी मर्जी, थोड़े से केले ज़रूर ऐड करिए। ये भी करना ज़रूरी है। कुछ फल और स्पेशली केला बहुत ज़रूरी है इसमें डालना, तो आप ये डालिए। और बिना तुलसी पत्ते का तो कोई भी प्रसाद संपूर्ण नहीं होता, खास करके माँ लक्ष्मी और विष्णु जी के पूजा में। तो हमने तुलसी पत्ता भी ऐड कर लिया। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो फटाफट से लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ।